है भुआ से से बच्चों को दिकतते हैं। इसे मोग Lav我 के प्रैक्टिस कराते हैं तो ग्रूप कैसे बनाना है सब्सक्राइब करते हैं । मैं अगर थे हैं भिए य। कमपनी बनाई और यहां पर जैसे की बोला है क्रिएट अ न्यू कमपनी फिद फॉल्लोइंग नेम नियू एरा डैस स्टुडेंट नेम तो मैंने अपना नालिया नियू एरा डैस देगर के मैं अपना नाम लिख लेता हूं अजीद कुमार ओके एड्रेस एड्रेस के लिए कह रहा है शाही मार्केट नियू एरा ओके ठीक है शाही मार्केट नियर आरकेड़ी के सेकंड फ्लूर गुर्णपूर ओके दन कंट्री इंडिया स्टेट उत्रप्देश पिन कोड गटालना चाहते है तो डाव दिजिए ओके मॉबाइल नंबर अब वाइल नंबर में डाल देता हूं नियू एरा का ओके एमेल एड्रेस ओके वेबसाइट ओके तो यह सो मैंने बना दिया अब देखिया आपके कहा रहा है स्टार्ट में क्या रखना है एक अप्रिल 2018 बुक्स बिगनिंग में एक अप्रिल 2018 सो मैंने एस पर कोश्चिन किया सबसे पहले यहां पर दे रखा है क्या कैश का प्रिटी कैश का लेजर बनाना यह सब तुझाए इस लेजर बनाने के लिए हमें अंडेस्टेंडिक रखने ग्रॉप के तो ग्रॉप्स को मैं एक हलका साब को एक चुचा सा वरव्यू दे दता हूं ग्रॉप के बारे में औके तो ग्रॉप्स अगर हम लोग ध्यान दे त्य टैली के अंdar जो ठॉटल बने होते हैं मिम को डॉटल ग्रॉप होते हैं वो हैट हाइस ग्रूप मिमारे हैं जिसमें हैं क्या 15 प्रैम रेंबी होते हैं और इनी प्राइमरी के अंदर ही 13 सेकेंडरी ग्रूप होते हैं अब जादे तर बच्चे क्या होता है इसी में परिशान रहे थाइस्टों ग्रूप होते हुआ और उसी 28 ग्रूप में वो जिंदी के बार फसे रहते हैं एक्जाक्लि आप ग्रूप का एक कंसेप्ट समझना है सिंपल सा समझो सर अगर आपको ग्रूप समझना है तो सर हम लोग मतलब अकाउंट की बात करेंगे हम लोग पढ़ते हैं क्या है ट्रेडिशनल क्लासिफिकेशन हम लोग पढ़ते हैं कि परस्नल अकाउंट होता है पिर हम पढ़ते हैं यहल अकाउंट होता है पिर हम पढ़ जो पढ़ते हैं तो कंप्यूटर का जो अकाउंट है यह जो टैली टैली समझता है अकाउंट को modern classification के आधार पर वह समझता है भई देखो आप साल के अत्में पी अनल बनाते हो profit and loss उसमें एक दिखाते हो expense तो यह नहीं बोलता है कि expense का अकाउंट होता है कि फिर बोलता है कि income क्ति होता है आपका income का अकाउंट होता है एक बोलता है ग्ती का अकाउंट होता है तो जो इनका जो understanding है समझने का दिख services प्रायमरी यог에서 समझता है और यह चारbs इंकम माईनेस एक्सम्हroll प्रोफट तर में दो चीज़े अब समझ लेज़े यही मेन ग्रूप है मेन ग्रूप हमारे यही जारो stadस जो भींघाक है अल fantastि में रहे तो फिक लाईट्साऎ क intentar लों अब हम लोग दोगे confused क्या है exactly है क्या इन्हीं expenses को explain कर दिया इन्होंने 28 ग्रूप में अभी 28 पर नहीं अभी आप 15 पर focus करें में इसके अंदर expenses को classify कर दिया expense को classify कर दिया तीन तरह किते कि मैंने एक नहीं company मनाई है मैं सारे groups देखना चाहता हूं तो मैं डिस्प्ले में जाऊंगा मैं यहां लिस्ट आफ अकाउंट्स में जाऊंगा और यहांद कि सारे ग्रूप एक्सप्लेंड है कि अच्छा मज़ा की बात कर दूं कि भी बहुत से बहुत ही बोलेगा गलती से भी क्या करते हूं अल्टर में जाते और यहां पर आपको काउंट करके दिखाते हैं मैं भी काउंट कर दे रहा हूं एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारत तीरह चोदा पंद्रह सुलग सत्रह ट्रह उननेश बीस एकिस बाइस देश चौबिस और फिर कहते से दस और नीचे लगए चौटिस ग्रूप होते हैं तो इस इस उल्जन में मत रहेगा जैकली यहां के पर ठीक है तो ये बस आपके लिए दोखा है आख मोंका ऐएक ही चीज़ अब जिसे डायरेक ईक्सपेंस इन डेट एक्सपेंस डायाट क्या बोलते हैं कि ऑदेlaubन से जिक्छे उसको लोग रिटेन अंडिंग भी घाती है तो नहीं की चीज़ है तो तरह से छे ग्रूप आपको अपने ग्रूप पे तो डिस्प्ले में जाएगे डी दबाईए डिस्प्ले में चले गए और लिस्ट अपका के लिए अल दबा दीजिए अब देखेंस की बात करता है एक्स होगा ऌजना हो से तो इसके अंदर कि अपको प्राइमरी ग्रूप से दियान रठी हैं तो तीन ग्रूप आपके एक्सपेंस से क्वेश्रां हो कर देखेंस अगर बात करेंसेιंख में डेख लिठेंस अगर हम बात कर एक डार्यरude इंकम है एक इंडालिट इंकम है और इक हो आपके तो देखें तीन अभी आपको expense के मिले ओकी तीन आपको income के मिल गए अब हम asset के ग्रूप की बाग करेंगे तो asset के ग्रूप जो है ध्यान से देखिए assets related कौन-कौन दिख रहे स्टार्टिंग से मैं चेक कर दो हूँ करने असेट बिल्कुल यह asset प्राइमरी बूस्ट बस ध्यान देजे सेकेंडरी नी करेंट एसेट पहला है फिर अगर हम लोग asset की तरफ देखें तो यह सब तो होगा नहीं asset हां fixed asset यह भी है दूसरा हो गया प्राइमरी ग्रूप से ध्यान दे रहे पहला current asset दूसरा आपका fixed assets तीसरा investment यह भी हमारा asset होता है और फिर miscellaneous expense asset लिखाई हुए है अगर हम लोग देख रहे हैं एक दो तीन चार आपको चार ग्रूप्स आपको मिल गए किसके asset के अब आप समझ गया होंगे तीन चार दस तो यह हो गए बाकि पांच बचेंगे वो तो liability का होगा देख लिए liability के आपका suspense account तो यह आपका क्या हो गया suspense account as a liability रहता है वह कहीं भी हो सकता है यह हो गया पांच फिर के यह टोटल मिला कि अगर आप कांट करेंगे तो यह 15 ग्रूप है तो यह मत सूचे को कुछ और है यह expense तीन होते हैं इंकम के तीन asset के बाच चार और liability अब इन जो classification को और classified कर दियागे करेंट एसेट में बाट दियागे एक करेंट एसेट भी बैंक अकाउंट cash यह सब होते हैं तो इस हम लोग laser बनाते से में देखेंगे मेरे खाल से इतना हद तक आप समझ गयों है अब हम लोग आते हैं डाली पे अब अब ना थोड़ा सा cash उनाती उसे को pretty cash करते हैं अब पेटी के हमारे लिए क्या होता है cash in hand है यह cash के ग्रूप में जाएगा अब हम लोग बात करेंगे किसकी pretty cash के बाद अगला जो ग्रूप होता है वह है land and building तो land and building जा देखते हैं लेकिन हमें ब्रेकट में समझा दिया है वहीं क्रेटर है यह हैं हिंट दिया है हम लोग उससे पकड़ ली संट्री रिटर वेजिस क्या होता है हमारा बताया गए डायेट एक्स्पेंस क्योंक्त्य हम उसको ऐसको मज़ गाम करते हैं और यह बोला गया है कि मज़दूर कहां गाम करते हैं फैक्टरिय के अंदर में धा安 अधिमार नेक्स यह आपका programmer तो हमको समझाया जाता है कि अफिस के लोग को देते हैं लेकिन अगर यह और फैक्टरी के अंदर ही सुपरवाइजर है उसको तो हम सालरी देते हैं तो उसकी सालरी तो डायट एक्सपेंस हुई ना कि फैक्टरी से रिलेटेड है तो फिर भी अभी नहीं कि आप उसे बोल दिया गए मैंने समझा दिया कि सालरी डायट है तो आपको जगह देखने हैं לס़ुरोली हमें अग्वेमेश अगला हैदिके सब्सक्राहिए यह इंक्स यहांपेंटस के लिए कम्प्यूटर होता है हमारे बिजनस के लिए कम्प्यूटर के एकांटिंग बहुत सारे काम करते हैं तो अगला है वैट तो वैट क्या होता है वैट में इस डूडिस अंट एक्सेज यह वह टेक्स है हलाकि वैट तो अब खतम हो गया अब इसकी दिए जी जी एस्टी आ चुके तो मैं लगे हाथ जी एस्टी का भी बना देता हूं तो जी जी जी डिया नहीं है क्योंच्ञ में अपनी तरह से बना देंगे जूटीजिऎगा सभी ट्वी के जाएग'll नेक्स मुंबवें ब्रांज ए तर आपका तो भॉऌन। जाएब से बात है हमारे बिज्ness के बहुत सारे ब्रांशे है तो जैसे ब्रांच में आप इसको डालिए कि देन आउटस्टेंडिंग सैलरी होता क्या है ऐसी सैलरी जो हमने जो हमारी मब दिदेना लिए मुझे जल से चुकाना है अगला है फीर सीव अगर हम वकील हैं तो हम यह यह वह यह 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 तो यह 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 फिर आप पोचिंग से एंडर खो तो पुचिंग से आंडर जो फीच लेते हैं उसके लिए क्या ऊतारार डायर्ट इंकिंग होती है लक्र जो फीश्व मोर्ष जे लेकिव देखाए जा रहा है लोग से कंट ट्याली ने गुरूप बनाके रखता है सेल से तो चाहिए से लोच से लेटन क्वी होगा तो सेल में से माइनस तो जाता है इस्यलेंडर क्या होता है सेल अकौंट नेक्स्ट है क्या बैट्रिप्स देखें बैट्रिप्स है बैट्रिप्स हमारे बिजनस के लिए क्या इंडाइड एक्सपेंस है क्यों क्योंकि बैट्रिप्स सेल होने के बाद होता है सेल हमने किया उधारस बंदा ले गया और बाद में पैसा ही नहीं दियाने के यह सेल के बा इसके बारे में बहुत कम नौलिज होगी जो लोग अभी नए अकाउंट्स पढ़ रहे हैं तो अगर आपने अकाउंट्स बैक्राउंड के हो तो आपको पता होगा कि जब भी आप किसी कंपनी में काम करोगे तो आपकी से पीएफ का पैसा कटता है तो अपने पॉइंट ऑफ यूसे मत सोचे आप कंपनी के पाड़ ऑंफूकर ऑफ से उसको अपके पैसा काटता है और उसे हैं घ्क हकर देना होता है जिसका दूरे में आपको बताद हुआ अगले मैंने की 15 तारिक को इस महींने जितना मैं पीएफ काकूंगा सालरी से आपके उसको यहां नेक्स्ट क्या है मोहित को मोहित तो डेटर है जब पार्टी आगए तो वह तो वह तो या तो संडेटर होगी तो सिंबल साथ डेटर लगा रखा है तो उसले डेटर बना दे रहें नेक्स्ट आगे देखें यहाँ पर क्या हुआ है नेक्स्ट है आपका ओपनिंग स्टॉप ठीक ओपनिंग स्टॉप इस नेक्स्ट है आपका एक्सिस बैंक करेंड अकाउंट एक्सेस बैंक जहां पर हमारे काता है करिंट अकाउंट है जिससे हम लोग बिजनस करेंगे तो जाइसमेत क laid क्सिफब हमारे यह बैंक है इसे हम deposit करेंगे इसे से म्यतनली पेवेंट करेंगे दो एनक्सिप बिल्डिया बिल बिल इसे ओ मेउ कुझा है पैसा मिलने वाले हैं हमारे लिए होता कि है स्वारी मैंने गलट डाल दी अंडर ग्रूप हम लोग जाते हैं गलती होगी अच्छी बात है गलती होगी हमसे हम सही करते हैं ऐसे यह आपको पता चाहिए आद्र मैं जाते हैं आप बिल्स रिसेवल बैसे लोता शाहिए उसका पैसा मिलने वाले तो करेंट इससे और जल्द से जल्द मिलें तो करेंड आएंगे पिर जाएंगे प्रियूइट विच्च अब किया है बेसे बलता कि दूर्गेश स शिंग दुरिए सिंग हमारे लिए हैं क्या लिए पू immersion और मतलब करीते समय हुआ है तो खरीते समय है अपने इसरे होगा डायटुट तो जो टाइक्स्ट होते और इसको बेचते मेशने हो रहा हुआ इन्वर्ड हो राए अगले का अगर करा है कि आगे हम लोग बढ़ते हैं अगर है कि इस मट्द करेंख करेंट किए हिंड दिन सब्सक्राइब सकते हैं और फेलेंस ब्रिनिग और प्रेंट क्रेंटन सेंटेञर होताइब समझें ऑफिस को स्थेंटाचे था कंप साहे या फेले ऑफिस पेनगे पेपर पिम्मारला थे मिरेंट कि इसका डनुबत्रक्र गिलिए इसको करेंगे से एक से लोन फ्रम आई से से बैंक कि यह क्या बैंक से जब लोन लेते तो फटक से लोन लोग डालने लगते प्लीज टैली के अंदर लोन यूज मतहीं करिए जब भी लोन लेंगे नीचे रहता है तो हम लोग डालेंगे नीचे ही रहता है क्योंके बैंक से लूझ नहीं देती है कि प्लीज को सब चीजों को रहेखर मेरे से मत पूठेएक अनने के चलते हैं और फैनाश कपणी जब लोन देते हैं क्या है क्या सबस्क्राइब आदे तो क्यों से एक और बात का दिहां रखेएगा जह लोन का अमाउंट है वो security के amount से कम होता है जैसे हमने 6 लग का loan लिया 10 लग के security रखी तो यह secure loan है लेकिन अगर 6 लग का loan लिया 6 लग के security रख रहे ना तो भी सर वो unsecured loan है आपको लगेगा बराबर है तो कैसे unsecured होगा क्योंकि जैसे एक दिन बीतेगा इंट्रेस चार्ज हो जाएगा तो लोन फिर बढ़ जाएगा तो वो unsecured हो गया ना सर तो इसलिए bank का जो भी loan होता है हमें मान के जलते secure loan फिर देखे आगे लिखा है loan from finance company loan from finance company अलाकि मैं आपको बतातो बहुत सारी finance company या unsecured loan देती है तो यहाँ पर आप देख लेजेगा secure या unsecured दोनों डालिए कोई दिक्कत नहीं है अगर वो unsecured है कि वो कैसे finance company से ली गई है तो unsecured भी डाल सकते सब्सक्राइब मैनेज इस finance company से लिया loan उसने हमसे बकाइदा security रखवाई है अगला के ड्रॉइंग ड्रॉइंग जैसे बत अपनी capital में सही करोगे तो इसले capital account अगला है outstanding wages wages जो बकाया अभी तक दिया नहीं है तो जैसे बत एट सा current liability हमें जल से जल देना होगा उसे के बाद पिर देखे क्या सेल्स है जो सेल्स का अंडर क्या होता है अगला के जो सेल्स अमारा है बैट्रिप्स रिकवरी वह बैट्रिफ्स था जो डूबा हुआ पैसा था वह रिकवर हो गया यह हमारी इंकम तो है लेकिन हमारी डाइट इंकम नहीं हमारी इंडिट इंकम है हो गया चालक नोगलों डाइट इंकम भी क्या होता है यह Selfies श्थ Сейчас अगर हमारा स एक्टिविटी है हमारे कंप्यूटर बीचना तो कंप्यूटर बीचने जो इंकम आती हो मेरी डायट इंकम उसके अलावा अगर कहीं से भी इंकम आ जाए तो उसे हम इंडायट इंकम क्याते हैं यानि जिसके लिए आप दिन रात मैंनत कर रहा हूं वह पैसा जो आपको मिलता अचाना कहा की तो हमारे इंडायट इंकम इनाउग्रेशन एक्सपेंस तो इनाउग्रेशन एक्सपेंस होता क्या है बिजनस को चालू जब स्टार्ट करते हैं स्टार्टिंग में हमको फुद घाटन करना पड़ता है ठीक कि आफूल की चार्ट के लाते हैं और इस सालर में नहीं दिखाएंगे खर्च में इसको फासाल में खर्चों में दिखाते हैं यहनी फासल में मोर्भ कर देते हो nasa को पाय। इसलिए क्या होता होतों मौ इसको अधिस कॉल्ट ग्रूद दिट्रे reject ओ कि आगे बढ़ते इनॉइक्सब्स तक अब अद्गले है कि उनुइन हाट बैन Geb Sanchez को अगर हम प्रोवीजिट बना रहे हैं उसके लिए पहले से प्रोवीजन बना सकते हैं तो प्रोवीजन की लिए चुक्रिर्श के ज़र लागे सब्सक्रिफ अगला है अगला है प्यएंबि टो पिएपीशन में अगर हमारा चुक्त तो आधा है याई से मतेरे बैंक अकॉंट में जायेगा इंट करता है ऑगला है बेट्टी याद होगा विल्ड रिष्टेबल था तो करेंट एसे दिना है यहांनि सका पेयमेट में कर दिना है सालवर के अंदर तो इस सकरेंड लएविल्टी कि आखे तो कि भी खी निया है सोहित माथॉर कि हैं तो है सो पर कि हमारे क्या है वह गैजिए क संडरिडर ओग高 मेंश एक्समा नेक्स्ट नेक्स एक्सपैंस नकिस्पैंस आइ-पूर्चेस आपको बाता है तो भी खरीदने से रएट जितने खर्च होते हैं सब क्या होते हैं direct expense होते हैं कि हम लोग क्या डालेंगे direct expense अधर कर के टेलेफोन expense है अगर हम telephone expense के बात करें telephone expense हमाहिए क्या है तो टेलिफॉने एकस्पेंस की बात अगर करते हैं तो तब बोनस वह पैसा होता है जो हम अपने प्रॉफिट में से कुछ पैसा अलग करके अपने इंप्लोईज में बाटते हैं और कई बार तो कंपल स्री देना परते हैं तो बोनस हमाई लिए इंडरेट एक्सपेंस है अगला है एडवानस सालरी अगर हम दे रहें तो जाइस पते हैं यह हमारा आजाएगा लोन एडवांस में हम दे रहें ना कि ले रहें ले रहे उते तो लैबिल्टी दे रहें तो हमरी आसेट अब क्या है लोन फॉम अंकल्ट कि रहें भी लिख सकते थे ऐबोजी क्या है हमारी लिए अनसेक्योडी यह आज आगा बिन आजञें आज़ान अनकल ल५िन लोन लीटे जैने से क्युक्योड यह रखते हैं अरबित क्याफटल को अब को अ अमदे security deposit deposit to security deposit at UPB कुत्रवदेश electricity board सेक्टी डिपोजित deposit जब भी करेना आप deposit fund में डालना deposit हमाहिए असिट होती है security deposit है ये पंड हो जाएगा funded हो लेई इस लिये अगला क्या है परचेश का अंडर क्या होता है परचेश अकाउंट यहां डायट एक्सपेंस होता है नेक्स परचेश के बाद फिर कमिशन रेसीव है और सो कमिश्टन अगर रिषीव हूए है तो कमिश्टन हमाई लिए क्या है अब ज्या ध्यां रख लेगा है यह हम लोग डाल रहे हैं इनडायेट क्या सोच के डायट इंगम कर रहें लेकिन हमारा बिजनस है अब क्या हुआ हमने बगल वाले के शॉप का कुछ सामान बेखवा दिया यह कहीं से कुछ हाँ ओ अगर आ गई या मेरा में काम तो बिजनेस है साथी साथ मैं एलाइसी एजेंट का भी काम करता हूं लेकिन पूरा फोकस उस पर नहीं करता हूं और मैंने एक-दो एलाइसी करा दी महीनिया में और उससे कुछ कमीशन मिल गया तो यह मेरे लिए इंडायट इंकम नेग्स क्या है इंवेस्मेंट मीचल फंडा इंविस्मंट इन मूचल फंड व्यचार आ रहरा है सही है I commit मिच система है क्या investment है हम लोग पैसा लगा रहे हैं इंवेस्ट कर रहे हम लोग पैसा किसलिए investment का मतलब क्या होता है यह तरह की सेविंग होती है investment is a type of saving जो हम इसको ऐस तरह से रखते हैं कि उसके अंदर भी कुछ गुरूथ हो अगर हम गुल्लक में पैसे अगर सेव करके रखते हैं उसको हम सिर्फ सेविंग कह सकते हैं उसको हम इन्वेस्पेंट नहीं कह सकते हैं क्योंकि गुल्लक में पढ़ेगा तो वैसा कब वैसा रहे डालता उसकी वैले कम हो जाएगे लेकाड बैंक में डालते हैं ऐसकी बढ़ती है और घट जाए वो बात की बात लेकिन में मकसद क्या होता उसकी ग्रोथ करना इसलिए अगला है preliminary expense तो preliminary expense अभी हम लणों डिसकस किये ही था तो preliminary expense जो जाएगा यह हमारे जाएगा मिस्स लेने इस expenditure asset में क्योंकि हमें पांस साल में राइट आफ करना पूरा ख़र्चा इस साल नहीं शो आफ करना है जैसे हमारी कंपनी है रेंट का बहुत मोटा माउंट होता है तो हम क्या करते हैं जैसे हमारी इंकम हर मही नहीं आते हम पहले प्रोईजन अब बस सॉरी तो देखें यहां पर प्रोवीजन फॉर रेंट अल्टर कर लिया यह अट सब्रोवीजन अब बाहराई इसकेप करें प्रीड याकन प्रेंट देन देखें अपना प्रोवीजन फॉरेंट होगी यह लास्ट चौती लाइन क्रेट कार्ड और पाईसे से बैंग credit card of ICICI bank तो दीके credit card है क्या यह यह एक तरह के ODA bank ODA यह टो ना यह तरह से कह सकते है loan है zero account balance होता है इतना फिडरो करोज के उपर loan चड़ जाता है इत्से बैंक ODA account loan नहीं एक तरह का Amit and Sons तो यह तो पार्टी का नाम है तो हमें तेंट सांस दीखे है क्या संट्री ग्रेटर क्रेटर कंट्रोल है अब दीखे हाप यह क्या सस्पेंस किस फजय का है तो इस केस में हम लोग सस्पेंस का लेजर फोरते हैं तो सपेंस का भी खाता क्रीट दरना पड़ेगा और सको पर आपधा है अगर आपको नहीं चोटा से एग्जाम्पल देता हूं शपोस करिए मैंने आज दिन बार में मेरे जेमें थे 5000 रुप है मेरे जेब में होना चाहिए 2000 रुपए लेकिन मैं देख रहा हूं चेक कर रहा हूं मेरे जेब में 1600 रुपए हैं तो यानि कि 3000 अगर 15-चार में से गए तो कितने बचने चाहिए 2000 रुपए अब मुझे लेकिन आप खर्च हुआ है पता नहीं क्या I don't know but clear नहीं है तो आज मैं रात बर सोचता रहूंगा दिमाग मेरा खराब होगा मैं उसको फिलाल सस्पेंस में डाल देता हूं कल को अगर जब वह खर्चा पता चलेगा सस्पेंस का नाम हटा करके सही लेजर का सही खाता हमाँ प expense on sales बेश थैसे हमें कर कोई खर्चा हो रहे हैं खरीते समय खर्चा हो तो direct बेशते समय कोई कोई खर्चा आइप कि मैं अब जाँ देखें ऐहां पर अगला के The advertisement इसके बाद क्या होता है एडवर्टीजमेंट है एडवर्टीजमेंट हमाई लिए इंडएट एक्सपेंस होता है विग्यापन रहेंगा कि मैं सेल्स के लिए कर रहें इंडएट-एक्सपेंस इब अगला क्या है कमीशन है कमीशन भी हमारे कि देवरियाब रांच देवरियब रांच यानि कि एप रांच दिवीजन में जाएगा अब करणे अरे पंपर यानि हमनें अडवांस दिए हुए मकान वालिक को आ हुआ कि है पिरफा रिटन के हमाई लिए पढ़ेश जैये नेक्स अगला खेए इंट्रस्ति रेसीभ क mica अहगर इंट्रस मिल रहे हैं आधे इंकम मैं लेकिन यह बात आपको देखना पड़ेगा कहां पर कि इंट्रेस्ट के इंकम मालेब यही कामी करता हूं कbor को पैसा देता ह। पिससे इंट्रेस्ट लेता हूं लेकि मिल benut पैसा बिजिनस कक्या इंट्रेस्ट के ओगते हैं कि कि आध में की पर को सिचवेशन कि नहीं पड़ied इंवेस्मेंट शेर इमेस्ट मुंत्त हैं दोग होग हो आपको कि इंवेस्मेंट शेर ईफ्री इंवेस्मेंट के खाते में जाए प्रॉपेट का पैसा कुछ हम बचा लेते हैं बविश्र के खर्चे के लिए यह होगा रिजर्वेंट सर्प्लस में ओके लास्ट लेजर देखिए हम लोग बना रहे जन्रल रिजर्व जन्र रिजर्व पूरा लेजर है अठाइस जो ग्रॉप होता है 28 groups उन सभी को हमने यहां पर यूज किया अब एक नीचे दे कोश्चन रिखा है create following groups तो चलिए ठीक है एक ग्रूप बना लेते हैं एक ग्रूप 28 बने होते हैं मैं एक्स्ट्रा बना रहा हूँ यह किया रहा है अब देख रहा हूँगे अब छाहँ लेजर्स भी बन गये और इसे में बना आउटस्टैंटिंग तो ओसे होगा आपके किया रहा है कि है चेंज अंडर ग्रूप आफ आउटस्टैंडिंग लेजर्स जितने पी आउटस्टैंडिंग लेजर्स बनाए तो दूट नहीं आनों में अटस्टेंड सेलरें वेजिस सलो हो यह दोना ऐसे आपने नाम उल्दाँ से यह दि की अटम करें डिला हुड है चीज़ बस आपने नाम थोड़ा अच्छा दिया इसका भी अंडर आउटस्टेंडिंग कर देला है तो यह कंप्लीट हो गया यह सब कभी नहीं भूलना चाहिए यह सब शॉटकट कीज भी है तो यह सेकंड आसाइंड्मेंट था यह ग्रूप समझें अगर इस पुछ ग्रूप के बारे में आपको इस पेशली समझना हो तो यूविल आप कमेंट में डाल सकते हैं कमें बॉक्स में यूट्यूब में और भी कोई एगर दिख्कत हो तो आप पूछ सकते हैं डाली से रिगार्डिंग तो मेरे खाल से अगर आपको यह वीडियो प प्रसंद है तो इसको लाइक और शेयर करेगा सब्सक्राइब का बुटन दबाना भूल जाएगा थैंक यू वर वाचिंग दिस वीडियो